क्या आप यकीन करोगे अगर मैं आपको बताऊं, अभी जैसे तैसे हमने asur 2 के सारे एपिसोड्स देख के खत्म ही किए थे, उतने में इसके जैसा ही पागलपन Suspense थ्रिलर वाला एक और शो मार्केट में आ चुका है। यार ये लोग मानेंगे नहीं क्या बिना डराए। School of Lies ये है ओटीटी पे होने वाला नया धमाका, दिमाग को फाड़ने वाली एक खतरनाक web series. asur में तो हम सिर्फ एक राक्षस को ढूंढ रहे थे पूरा टाइम, यहाँ इस web series में हर इंसान के अंदर एक asur छुपा है जिसको पकड़ना नामुमकिन होगा आपके लिए। ये web series कितना डार्क और भयानक है इस बात को समझाने के लिए मैं आपको सिर्फ एक सीन एक्सप्लेन करूंगी। एक मुर्गी खूब हट्टी खट्टी तंदुरुस्त, उसने दो बड़े बड़े अंडे दिए। बाद में इन दोनों अंडों को एक आदमी उठा लेता है। फिर किचन से खुशबू आने लगती है, लगता है कुछ टेस्टी बन रहा है। यहाँ तवे पे दो बड़े बड़े अंडों का ऑमलेट तैयार किया गया, लेकिन खाने वाले को इसका स्वाद पसंद नहीं आया। अब ऑमलेट के साथ आगे क्या हुआ आप जानते हो, उसी मुर्गी जिसके पेट से इन दोनों अंडों ने जन्म लिया था, उसी मुर्गी को ये ऑमलेट खिलाया जाता है। और शायद मुर्गी इतनी भोली है कि उसको पता ही नहीं है कि वो अपने बच्चों को ही खा रही है। क्यों दिमाग का झोपड़ा हो गया ना आपका, बस आदत डाल लो, पूरे आठ एपिसोड्स ऐसी अजीबोगरीब चीजों से गुजरना पड़ेगा आपको। कहानी वैसे एक स्कूल की है जहाँ से छोटा सा बच्चा गायब हो गया है, लेकिन कमाल की बात ये पहले भी स्कूल से भागा था और बड़ी डरावनी जगह पे मिला था। एक जंगल जहाँ मौजूद है कब्रिस्तान, उसके आसपास लगे हैं हजारों पेड़ जिन पे बुरी आत्माएं रहती हैं। ये बात आसपास रहने वाले लोग अच्छे से जानते हैं। और हाँ, इस जंगल में एक तेंदुए की कहानी भी बड़ी मशहूर है जो अपने मन से कभी-कभी बाहर निकल के इंसानों का शिकार करता है। हाँ तो कहाँ थे हम? स्कूल। वहाँ बड़ा बवाल हो गया है, बच्चा गायब कर दिया तो पुलिस की एंट्री होती है अब कहानी में। अब पुलिस को क्या पता चलता है, ये जो बच्चा गायब हुआ ना, ये बाकी बच्चों को अपने माँ बाप की झूठी झूठी कहानियां सुनाता रहता था। जैसे मान लो आपको पसंद है बर्गर और मुझे उससे नफरत है, तो ये लड़का आपको बोलेगा मेरी मम्मी दुनिया का सबसे टेस्टी बर्गर बनाती है और मुझे बोलेगा कि बर्गर से पेट खराब हो जाता है, कभी मत खाना। अब इतना सब कुछ सुनने के बाद आप समझ ही गए होंगे यहाँ दाल में कुछ काला नहीं है, पूरी की पूरी दाल ही काली पीली है। बटरफ्लाई इफेक्ट के बारे में जानते हो? शॉर्ट में बोलूं तो एक तितली के पंख हिलाने जितनी छोटी सी घटना, उसके साथ दुनिया में होने वाली हजारों चीजें कनेक्टेड हैं। और सिंप्लीफाई करूं, जैसे asur में धनंजय के कैरेक्टर ने अगर शुभ को कभी जेल ना भेजा होता तो ये पूरा सीरियल किलर वाला गेम कभी शुरू नहीं होता। ठीक वैसे ही school of lies में एक छोटी सी चीज की वजह से पूरे स्कूल के अंदर छुप कर बैठे बड़े बड़े asur धीरे धीरे बाहर निकलते हैं। क्यों देखना चाहिए आपको ये शो? रीजन नंबर वन है दिमाग का टेस्ट लेने वाला एक Suspense जो धोखे से भरा हुआ है। शो के मेकर्स हमेशा एक कदम आगे चलेंगे आपसे, क्योंकि स्क्रीन पे कब पास्ट की कहानी आई और कब प्रेजेंट में वापस लौटे आप कंफ्यूज हो जाओगे। रीजन नंबर टू है इस शो का बड़ा अजीब सा लेकिन कभी पहले ना देखा हुआ कॉन्सेप्ट। मतलब स्कूल वगैरह पे शोज बनते रहते हैं, लेकिन इस शो में जो टॉपिक उठाया गया है उसके बारे में ऐसे खुल्लम खुल्ला बात करने से लोग कतराते हैं। खुद देखोगे तो ज्यादा समझ पाओगे। वैसे एक रीजन इस शो को ना देखने का भी बता देती हूँ, स्क्रीन प्ले थोड़ा सा स्लो है, पेशेंस चाहिए रहेगा, धीरे धीरे कहानी आगे बढ़ेगी। और हाँ, ये शो जरूर बच्चों के बारे में है, लेकिन इसको बच्चों वाला टीवी सीरियल समझने की गलती मत कर बैठिएगा।
अंदर खून खराबा है, मर्डर वगैरह है और एक सेंसिटिव इशू भी है जो इसको रियल लाइफ से जोड़ता है, तो शो को हल्के में मत लेना। मेरी तरफ से school of lies को मिलेंगे पांच में से चार स्टार्स। पहला, dark serious no nonsense content. दूसरा, एक अलग हटके कभी ना देखी सुनी कहानी। तीसरा, सस्पेंस को बना के रखने वाला डायरेक्शन, आप पकड़ नहीं पाओगे शो का असली सच। चौथा, कास्टिंग बड़ी जबरदस्त है, ऐसे एक्टर्स जो नाम से नहीं काम की वजह से याद रहेंगे। नेगेटिव्स में बस दो शिकायत, आधा आधा स्टार काट लेना उसका। पहली तो शो थोड़ा सा धीमा है, मुझे पसंद है, लेकिन जनरल ऑडियंस बोर हो सकती है। दूसरा, सीजन टू में कहानी को पुश करना अच्छी बात है, लेकिन सीजन वन को जल्दबाजी से खत्म न करिए प्लीज। अगर डार्क शोज पसंद है सस्पेंस वाले तो नो डाउट ये आपको काफी पसंद आएगा। चार घंटे की कुर्बानी देनी पड़ेगी लेकिन पैसा वसूल, समझ गए। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.